Welcome back. आज की इस वीडियो में यहाँ पर हम बात करेंगे Redmi के अपकमिंग टीवीज की। जी हाँ दोस्तों, 22 September को इंडियन मार्केट में Redmi अपने दो नए टीवीज को लॉन्च करने वाला है, जिसमें पहला है 32 इंच HD ready TV और दूसरा है 43 इंच फुल HD TV। यानी कि यहाँ पर 25 और 20 हज़ार रुपए के अंदर का जो सेक्शन है उसमें यहाँ पर आपको Redmi की तरफ से टीवीज देखने मिलने वाले हैं। और इसी के साथ Acer भी अपने टीवीज को लॉन्च करने वाला है, जिसमें आपको 32 इंच और 43 इंच फुल HD TVs भी देखने मिलने वाले हैं। यानी कि अगर आप इस कैटेगरी में टीवी लेने की प्लानिंग कर रहे हो तो जल्द ही आपको मार्केट में दो नए ऑप्शंस देखने मिलेंगे। वेल, आज की इस वीडियो में यहाँ पर हम Redmi smart TVs की बात करेंगे, जानेंगे क्या कुछ यहाँ पर आपको नया मिलने वाला है। मैं अपना थोड़ा सा ओपिनियन भी आपके साथ शेयर करूंगा, तो वीडियो इंटरेस्टिंग होने वाली है, एंड तक जरूर देखिएगा। बाकी अगर वीडियो आपको इंफॉर्मेटिव लगे, वीडियो से अगर आपको वैल्यू मिले तो डेफिनेटली लाइक जरूर कर देना, बहुत मोटिवेशन मिलती है इससे। इसी के साथ Smart tv लेने की प्लानिंग कर रहे हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, because मैं आपके लिए smart TVs and home appliances से रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो लाता रहता हूँ। लेटेस्ट, हाँ लेटेस्ट। इसी के साथ यहाँ पर अगर आपको अपने क्वेश्चन का आंसर यूट्यूब पर ना मिले तो आप मुझे Instagram पर भी कांटेक्ट कर सकते हो, मैं आपके लिए हमेशा अवेलेबल हूँ। बात करते हैं यहाँ पर हम Redmi के इन अपकमिंग टीवीज़ की। तो यहाँ पर लुक और डिज़ाइन टीवी का डिसेंट है, बेजल वगैरह ज़्यादा मोटी नहीं है, मीडियम साइज़ की बेजल्स यहाँ पर आपको देखने मिल जाती हैं। जो फर्स्ट लुक यहाँ पर दिया गया है तो उसमें टीवी का जो लुक है वो अच्छा लग रहा है। इसी के साथ बात करते हैं क्या कुछ यहाँ पर आपको नया मिलने वाला है। तो नई चीज़ों की बात करी जाए तो यहाँ पर इन टीवीज़ में आपको Android TV 11 मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, डायरेक्ट Android TV 11 आपको आउट ऑफ द बॉक्स देखने मिलने वाला है विथ patchwall 4.0। तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी लगी मुझे और यहाँ पर मैं डेफिनेटली अभी बोल सकता हूँ कि इस टीवी का जो यूज़र एक्सपीरियंस है वो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन होने वाला है। पहले तो Android TV 11 मिल रहा है और ऊपर से पैचवॉल यानी मतलब मक्खन लगा के मिल जा रहा है, तो जो लोग ऑनलाइन कंटेंट ज़्यादा देखते हैं उनके लिए बहुत बढ़िया यूज़र एक्सपीरियंस आपको मिलने वाला है। एंड पैचवॉल 4 में तो आपको पता ही है काफ़ी कुछ यहाँ पर नया लाया गया है, जैसे कि IMDb की रेटिंग मिल जाती है और अलग अलग सेक्शन में जो है वो कंटेंट कैटेगराइज किए गए हैं, तो काफ़ी अच्छा यूज़र एक्सपीरियंस मिलने वाला है। बाकी बात करी जाए यहाँ पर साउंड डिपार्टमेंट की, तो यहाँ पर 20 वाट के स्पीकर्स मिलने वाले हैं, Dolby audio and DTS virtual X का सपोर्ट मिलने वाला है। मेरे हिसाब से यहाँ पर अपग्रेड की ज़रूरत है, because कब तक आप जो है 20 वॉट पर चिपके रहेंगे। 2019 से आप टीवीज़ ला रहे हैं और हमेशा 20 वॉट के ही स्पीकर्स देखने मिलते हैं। और कंपटीशन की बात करी जाए तो मार्केट में मोटोरोला है, नोकिया है, जहां पर आपको डेडिकेटेड साउंड बार मिल जाता है 32 इंच के टीवीज़ में, और वहां पर आपको आउटपुट जो है वो 40 वॉट तक देखने मिलती है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पर 20 वॉट रखा गया है, जो कि आपको बहुत ही बेसिक और एक टाइप से डिसेंट साउंड कह सकते हो, लेकिन आपको उतना बेहतर एक्सपीरियंस नहीं मिल पाता है। Because मी की टीवीज़ को मैंने काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया है, स्पेसिफिकली 32 इंच वाली टीवी Mi TV 4 है मेरे पास पर्सनली थी, एंड ऑडियो एक्सपीरियंस मैं कहूँगा उतना ज़्यादा बेहतर नहीं मिलता है 20 वॉट के स्पीकर्स में। I hope यहाँ पर क्वालिटी इंप्रूव करी जाए, because output तो आपको वही सेम मिलने वाली है। इसके बाद यहाँ पर बात करी जाए डिस्प्ले की, तो इसके बारे में कुछ बताया नहीं गया, बस यहाँ पर विविड पिक्चर इंजन का नाम लिया गया है।
तो विविड पिक्चर इंजन टू यहाँ पर आपको शायद से देखने मिलेगा। बाकी पैच वॉल के बारे में जिक्र किया गया है, Android TV 11 और एक इंटरेस्टिंग फीचर यहाँ पर उन्होंने हाईलाइट किया है जो कि है ब्लूटूथ 5.0 और Dual Band Wifi. ये काम इन्होंने काफ़ी अच्छा किया बिकॉज अगर हम बात करें 32 इंच या फिर 43-inch tv की, तो इस समय मार्केट में बहुत ही सिलेक्टेड टीवीज़ है जिनके अंदर आपको Dual Band Wifi देखने मिलता है। इसमें आई थिंक मोटोरोला में आपको ऑप्शन मिलता है, बाकी कोई भी ब्रांड में आपको ये ऑप्शन नहीं मिलता। तो अच्छी बात यहाँ पर ये है कि यहाँ पर आपको ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट और Dual Band Wifi मिलने वाला है और साथ ही साथ इन टीवीज़ में आपको ऑटो लो लेटेंसी मोड का भी सपोर्ट दिया जाएगा। तो ये कुछ फीचर्स हैं जो कि आपको यहाँ पर नए मिलने वाले हैं। बाकी देखिए यहाँ पर सॉफ्टवेयर तो अच्छा है, बाकी यहाँ पर कनेक्टिविटी भी इन्होंने काफ़ी अच्छी कर दी है, लेकिन आपको इन सब चीज़ों के पीछे नहीं जाना है बिकॉज टीवी में आप चाहे जितने भी फीचर क्यों ना दे दो, एंड्रॉयड 100 क्यों ना दे दो, अगर टीवी में पिक्चर क्वालिटी अच्छी नहीं है तो वो बाकी सारा जो फीचर है वो ज़ीरो हो जाता है। तो आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी यहाँ पर पिक्चर क्वालिटी होनी चाहिए, जो कि मी के पुराने बजट टीवीज़ में मैं कहूँ तो वो डिसेंट होता है, डिसेंट होता है, मतलब सॉफ्टवेयर वगैरह तो अच्छा मिल जाता है, बट पिक्चर क्वालिटी के मामले में मी के जो बजट टीवीज़ हैं वो मात खा जाती हैं। तो अगर यहाँ पर इस टीवी में पिक्चर क्वालिटी अच्छी मिले और फीचर्स तो आपको अच्छे मिल ही रही हैं, तो डेफिनेटली आप टीवी को बाय कर सकते हैं। लेकिन पिछले साल की तरह ही यहाँ पर भी अगर वही सेम काम हुआ, पिक्चर क्वालिटी पे ज़्यादा ध्यान नहीं दिया गया और बाकी सारे फीचर्स को हाईलाइट करके आपको बेचने की कोशिश करी गई, तो डेफिनेटली आपको ये टीवी नहीं बाय करना है। बाय द वे, जब टीवी लॉन्च होगी, अगर टीवी अच्छे प्राइस पॉइंट और अच्छे पिक्चर क्वालिटी के साथ अगर मुझे लगा कि हाँ भाई टीवी अच्छी पिक्चर क्वालिटी दे सकती है, तो मैं आपके लिए टीवी बाय करूंगा और खुद इस चैनल पर हम टीवी को डिटेल में टेस्ट करेंगे और फिर जानेंगे कि क्या आपको Mi TV लेनी चाहिए या फिर नहीं। तो आई होप ये वीडियो आप सभी के लिए इंफॉर्मेटिव रहा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए और ऐसे ही अपडेट्स और यूजफुल कंटेंट के अपडेट्स पाने के लिए आप जो है चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।